नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Chamatkari Totke में। दोस्तों, आपको आज सुनाते हैं बाल गणेश की ये कथा। जी हाँ, बाल गणेश गांव भ्रमण करते हुए पहुंच गए एक बुढ़िया के घर। ये एक सच्ची कहानी है। तो दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिए Chamatkari Totke को और हमारे इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। तो आइए सुनते हैं ये कथा। एक बार लक्ष्मी जी और गणेश जी में लड़ाई हो गई। लक्ष्मी जी बोली मैं बड़ी, गणेश जी बोले मैं बड़ा। तब दोनों ने सोचा इस बात का फैसला पृथ्वी वासी करेंगे। ऐसा सोचकर दोनों पृथ्वी की ओर चल पड़े। गणेश जी एक छोटे से बालक का रूप रखकर एक गांव में गए। वो देखना चाहते थे कि पृथ्वी पर धर्म कर्म है या नहीं। वो चिमटी में चावल और चमची में दूध लेकर गांव में घर घर घूमकर कहते कि मेरे लिए खीर बना दो। उनकी बात सुनकर उन्हें देखते ही लोग हंसी उड़ाने लगते। सब लोग उनसे कहते, इतने से दूध चावल से भी खीर बनती है क्या? लोगों का उत्तर सुनकर वो आगे बढ़ जाते। इस प्रकार चलते चलते अंत में एक बुढ़िया के घर पहुंचे। वहां बहुत से बच्चे खेल रहे थे और बुढ़िया बैठी बैठी बच्चों के खेल का आनंद ले रही थी। गणेश जी ने कहा कि माँ, इन चावल और दूध से मेरे लिए खीर बना दो। बुढ़िया ने हंसकर मजाक करते हुए कहा, खीर तो बना दूं, पर मुझे भी खीर देगा कि नहीं? लड़के ने कहा, जरूर दूंगा और सब बच्चों को भी दूंगा। तब बुढ़िया घर के अंदर से एक छोटी सी भगोनी लेकर आई। लड़के ने कहा, माँ, इतनी छोटी भगोनी से क्या होगा, बड़ा बर्तन ले आओ, उसमें खीर बनाओ। बुढ़िया एक बड़ा बर्तन ले आई, उसमें दूध और चावल डाल दिए, चूल्हे पर खीर बनाने के लिए रख दी। खीर उफनने लगी। दूध में ऐसा उफान आया कि बर्तन छोटा पड़ने लगा। बूढ़ी अम्मा को बहुत आश्चर्य हुआ, कुछ समझ नहीं आया कि ये कैसे हो रहा है। अम्मा ने घर का सबसे बड़ा बर्तन रखा, वो भी पूरा भर गया। खीर बढ़ती जा रही थी, उसकी खुशबू चारों तरफ फैल रही थी। खीर की मीठी मीठी खुशबू के कारण अम्मा की बहू के मुंह में पानी आ गया। उसकी खीर खाने की इच्छा होने लगी। उसने एक कटोरी में खीर निकाली और दरवाजे के पीछे बैठकर बोली, ले गणेश, तू भी खा, मैं भी खाऊं, और खीर खा ली। बूढ़ी अम्मा ने बाहर बैठे गणेश जी को आवाज लगाई, बेटा तेरी खीर तैयार है, आकर खा ले। गणेश जी बोले, अम्मा तेरी बहू ने भोग लगा दिया, मेरा पेट तो भर गया, अब आप खाओ, इन सब बच्चों और गांव वालों को भी खिला दो। बूढ़ी अम्मा गांव वालों को निमंत्रण देने गई। सब हंस रहे थे, अम्मा के पास खुद के खाने के लिए तो है नहीं, पता नहीं कैसे गांव को खिलाएगी। लेकिन सब आ गए। बूढ़ी अम्मा ने सबको पेट भर खीर खिलाई। बुढ़िया समझ गई कि ये बालक साक्षात गणेश जी हैं। वो खीर सभी बच्चों को जो वहाँ खेल रहे थे उन्हें भी खिलाने लगी, गांव वालों को खिलाने लगी, लेकिन तब भी बर्तन भरा हुआ था। गांव के सभी लोग आश्चर्य करने लगे। फिर सबको खिलाने के बाद भी खीर बच गई तो उसने पूछा, इसका क्या करूं? तब बालक ने कहा, इस खीर को घर के चारों कोनों में भगोने को उल्टा करके डाल दो। बुढ़िया ने ऐसा ही किया। सुबह उठकर देखा कि घर में हीरे जवाहरात जगमगा रहे थे। उधर जब बहुत दिन बीत गए तब लक्ष्मी जी ने सोचा कि अब मुझे भी चलना चाहिए। वो एक भिखारिन का रूप धर के उसी गांव में पहुंची जहां गणेश जी रुके थे।
उन्होंने लोगों से कहा, कोई मुझे खाना खिला दो। एक आदमी उनके लिए खाना ले आया। लक्ष्मी जी बोली, मैं तो अपने बर्तन में ही खाती हूँ। ऐसा कह के उन्होंने थैले में हाथ डाला और चांदी के थाली, कटोरी और चम्मच निकाली। उसमें खाना खा के बर्तन वहीं छोड़ के जाने लगी तो आदमी बोला, अरे माता जी, अपना बर्तन तो लेती जाओ। लक्ष्मी जी बोली, भैया, मैं तो जहाँ खाना खाती हूँ वहीं बर्तन छोड़ देती हूँ। ऐसा कह के लक्ष्मी जी वहाँ से आगे चली गई। अब तो पूरे गांव में खबर फैल गई कि एक भिखारन है जो अपने चांदी के बर्तन वहीं छोड़ देती है जहाँ खाना खाती है। इस तरह पूरे गांव में उनको खाना खिलाने की होड़ लग गई। जब बुढ़िया को बात पता चली तो बालक से बोली, मैं तेरी इतनी दिनों से सेवा कर रही हूँ, तब तूने मुझे इतना दिया, परंतु वो भिखारिन तो बस एक बार के खाना खिलाने से ही इतना दे के जाती है। गणेश जी समझ गए, हो ना हो ये लक्ष्मी जी हैं। आते ही एक ही दिन में मेरी महीनों की मेहनत पर पानी फेर दिया। सारे भक्तों को अपने धन का लालच देकर अपने वश में कर लिया। सोचते हुए जल्दी से सूंड हिलाते हुए चल पड़े। आगे आगे लक्ष्मी जी, पीछे पीछे गणेश जी। उनकर देखकर सब लोगों ने कहा, लक्ष्मी जी बड़ी हैं। अंत में बुढ़िया को गणेश जी ने आशीर्वाद दिया कि जैसे खीर को छेव नहीं आयो, वैसे ही थारा घर में कोई छेव नहीं आएगा। बुढ़िया अब तो आनंद और ठाट बाट से रहने लगी। तो दोस्तों, ये तो थी कहानी गणेश जी की। आपको ये कहानी कैसी लगी इसके बारे में हमें जरूर बताएं। हमारे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर आप अपनी राय और सुझाव हम तक भेज सकते हैं। देखते रहिए Chamatkari Totke.